हल आसन का अभ्यास उच्च आसनों की श्रेणी में या कठिन आसनों की श्रेणी में रखा गया है। इसका अभ्यास तब तक न करें जब तक कुछ अन्य आसनों में और सूर्य नमस्कार के अभ्यास में निपुण न हो जाएं। पहले कुछ सप्ताह या कुछ महीने अन्य आसनों का ठीक प्रकार से अभ्यास करें। जब उन आसनों में स्थिरता आने लगे और शरीर में लचीलापन ठीक प्रकार से आ गया हो, वह सूर्य नमस्कार का, का अभ्यास ठीक प्रकार से होता हो, उसके बाद हलासन का अभ्यास करें। हलासन के अभ्यास के लिए अपने स्थान पर पीठ के बल लेट जाएंगे, दोनों पैरों को मिला लेंगे, हाथों को ज़मीन पे दबाएंगे। धीरे धीरे अब यहाँ पे सांसों की गति सामान्य रूप से चलती रहेगी या फिर सांस को पहले भर लेंगे और सांस को रोकते हुए पैरों को ऊपर की ओर उठाएंगे। आरंभ के कुछ दिनों में सांसों की गति सामान्य रूप से ही चलने दें। एक साथ दोनों पैरों को ज़मीन से ऊपर उठाएंगे और जैसे ही पैर ऊपर उठाएं उसके कुछ समय बाद ही पीठ को भी ज़मीन से ऊपर उठा देंगे और पूरे शरीर को कंधों के ऊपर लेकर आएंगे। इस प्रकार से पैर उठाते हाथों के ऊपर दबाव बनाते हुए पीठ को भी ज़मीन से ऊपर उठा देंगे और धीरे धीरे पीछे की ओर जाते रहेंगे। घुटने सीधे रख के दोनों पैरों को, उंगलियों को ज़मीन पर रख देंगे। इस प्रकार अपने दोनों कोहनियों को मोड़ेंगे और हाथों से इस प्रकार से पीठ को सहारा देंगे। घुटने बिल्कुल सीधे रहें। इस प्रकार से रोक के रखेंगे। सांसों की गति सामान्य रूप से चलती रहे और अब धीरे धीरे शरीर को वापस लेकर आएंगे। हाथों को इस प्रकार से ज़मीन पर रख देंगे। पैरों को धीरे धीरे घुटने सीधे रखते हुए पहले पीठ को ज़मीन पर रखेंगे और उसके बाद घुटनों को सीधा रखते हुए धीरे धीरे वापस ले आएंगे।
शरीर को ढीला छोड़ते जाएंगे। दो से लेकर तीन बार तक इसका अभ्यास किया जा सकता है और प्रत्येक बार में 20-25 सेकंड से अभ्यास आरंभ करते हुए एक मिनट तक सामान्य रूप से शरीर को स्थिर करके रखा जा सकता है। हल आसन के अभ्यास से तुरंत पहले सर्वांग आसन का अभ्यास करें और हल आसन के तुरंत बाद उष्ट्रासन या सुप्त वज्रासन का अभ्यास करें। अभ्यास के दौरान सारा खिंचाव अनुभव करेंगे। पीठ पे, कंधों पे, कमर पे, जंघाओं पे, घुटने के पीछे और पिंडलियों पे, इन सभी अंगों के ऊपर पूरा खिंचाव अनुभव करेंगे अभ्यास के दौरान और सारा दबाव पेट के ऊपर। अब यदि लाभ की चर्चा करें तो हल आसन के अभ्यास से शरीर की अधिकांश मांसपेशियों के ऊपर खिंचाव उत्पन्न होता है, जिसके परिणाम स्वरूप शरीर की मांसपेशियां लचीली, बलवान, ऊर्जावान, स्वस्थ व ताकतवर बनती हैं। अभ्यास के दौरान जब पूरा खिंचाव इन मांसपेशियों के ऊपर उत्पन्न होता है तब शरीर में रक्त का संचालन भी भली प्रकार से होता है और शरीर में ऊर्जा की वृद्धि होती है। पीठ, रीढ़ की हड्डी के लिए जो भी अभ्यास हैं उसमें सर्वश्रेष्ठ अभ्यास हल आसन का अभ्यास है। इसके अभ्यास से सारा दबाव पेट के ऊपर उत्पन्न होने से पैंक्रियाज अपना कार्य सक्रिय होकर ठीक प्रकार से करने लगता है, जिसके परिणाम स्वरूप मधुमेह के रोगियों को लाभ मिलता है, पाचन तंत्र में सुधार आता है, वायु विकार, भोजन का पाचन ठीक से ना होना, पेट का बड़ा होना, इन समस्याओं में लाभ मिलता है। थायराइड ग्रंथि पर भी इस आसन का सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। मूत्र संबंधित रोग, कब्ज, दमा, इन समस्याओं में भी लाभ मिलता है। सावधानियों के रूप में कुछ बातों का ध्यान रखें। उच्च रक्तचाप, पेट और पीठ से संबंधित कोई गंभीर रोग होने पर, हर्निया, स्लिप डिस्क और शाइटिका की समस्या में इसका अभ्यास ना करें।
इसी प्रकार की और वीडियो नियमित रूप से देखने के लिए स्क्रीन पर दिख रहे लोगों पर दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें अपना स्नेह दें। धन्यवाद।